पिरियोडिक क्लासिफिकेशन के दौरान लोथर मेर सहाब ने 1870 में एक कर्व को रिप्रेजेंट करा था जो की आटोमिक फॉलिम वर्सेस आटोमिक वेट को रिप्रेजेंट करता है अगर हम इस कर्व की बात करें तो उन्होंने कहा था कि जो हमारे एलेमेंट्स है तो इस प्रकार उन्होंने कहा था कि जो हमारे एलेमेंट्स है उन्होंने सही तरीके से उनकी प्रॉपर्टीस के नुसार उन्होंने अपनी प्लेस को रिप्रेजेंट करा है तो इस प्रकार हमें इस पर कोशन आ सकता है नीट और जी एक साम में आप से हमें पता चल रहा है कि जो हमारे curve के highest peak पर जो elements है वो हमारे alcaly metals है और जो हमारे descending curve में जो elements है जैसे कि beryllium, magnesium और calcium वो हमारे alkaline earth metals है और जो हमारे ascending curve पर जो elements है जैसे कि fluorine, chlorine, bromine, iodine इस परकार यह हमारे halogenes है जो कि ascending curve हैं तो इस पर आपको question पूछे जा सकते हैं और वो मेरे बॉटम में हैं वो मेरे ट्रांजिशन एलेमेंट्स हैं